फिबा फिबा मतलब फेलियर इंडिकेशन गंप्रेक अप्लिकेशन आज इसके बारे पहुन लुक जानेंगे यह इसका लाइन डियाग्राम है फिबा का यहाँ देख सकते हैं फेट पाइप नीचे ब्रेक पाइप कि पीबा के लिए फिबा है क्या को जिस एलेजबी में एयर ब्रेक सिस्टम लगा हुआ है यह एक प्रिंग लगा हुआ है इसमें आपका फिबा लगा है फिबा किस लिए लगा है आपको पताएंगा देखिए क्या क्या कांपोनेंट लगा हुआ है उसके बाद में यहां फीट पाइट से एक ब्रांच पाइट निकला और उसके बाद एक में रिजर्वर जिसका कैपिसिटी है इसमें प्रेशर आ रहा है इसलिए 6 की पर सेंटिमेटर स्कॉयर ठीकर में रिजर्वर में प्रेशर आने के बाद प्रेशर यहां से आगे बढ़ा और दोनों ट्रॉली के तरफ लिया अब जानरे एक भॉझ में दो गड़कर, एक इस तरफ एक इस तरफ एस तरफ तो में प्रेशर परस निकल ले और बाद दोनों गजिया इस लिए कंगई में लाइन जाता रहा है, कि यह एक पोगी में दो एक पोगी में दो यह एक यह एक पोगी में तो दो डो आपली ज़बर, चालिश लीकरन का लगा हुआ है, उसके बाद यहां से निकल विढ़ेंग में जा रहा है डी सीवी, ड्यूप्लेक्स चेक बर्व का काम है, दोनों स्प्रिंग को सेम प्रेशर देना, अगर किसी कारण से एक तरफ लोट ज्यादा बढ़ गया है, तो उसका प्रेशर उतना ही कर देना जितना दूसरा तरफ का यह स्प्रिंग गार, जितने इस चेक बर्व से निकलने के बाद, लाइन जाता है, लेबलिंग बर्व में, लेबलिंग बर्व, और लेबलिंग बर्व के बाद, एयर स्प्रिंग, यहां तक सारा छेके इसी पर सेंटीपिटर इसको है, तो प्रेशर निकल गया है, चीकर? अब बोलिए यहां तक में कहीं फीवा नहीं, हम बता रहे हैं फीवा के बाद में, यहां तक में कहीं फीवा नहीं, ठीकर? कि यहां से बीटी से ब्रांच पाइट निकला जिसमा इस्टृ इंडिकाशन पाइट काउप फ्लेक्सिबल पाइट उसके बाद फेलियर इंडिकाशन करेक हैं किसलिए धिया हुआ है तो जिस सचमें अधिटर यह सबसें कर रहिए बar किसी ही कारण से किसी पी और से का प्रेशर एक केजी पर सेंटीमीटर इसपार कम हुआ वो लिकेज से हो सकता है लिकेज से भी प्रेशर कम हो सकता है या और भी कोई भी कारांद से अगर एक केजी कम हुआ तो फीबा भी एक सेंसर लगा हुआ जो सेंसर का पोट कुलेगा और बीपी का प्रेशर फीबा के मी जैसे ही पिपी का क्रेशर पार आना सुन हो भड़ा सारे कोज में ब्रेक अप्टिएशन हो जाएगा और साथ में इस पीवा का कोट खुला है इसलिए इसके बगल का ब्रेक इंडिकेटर रेड होगा जबकि इदर का ब्रेक इंडिकेटर डेनी रहेगा यह दोनों तरफ एयर जब कि इतार का कीमा फैयलियूर नहीं हुआ इसलिए एशा का प्रेकी इंडिकेटर दर्रिन जब कि साहरे गाड़ी में माल विसकर का एक रेख है सब में में जो ब्रेक दिच में आपने ब्रेखते है दोसो सब रेख गारी रुठ जाएगा कॉसा जिसमें फtechnop認 नों गरें अब को सदक्रेशच करना होगा रिसेट करेंगे काई सब्सक्राइब भलेया निले लेकिन और चनल क्रेंके अउनिटांच गाल maxowski कंद्धा दूसरा कंपनी जो फीवा बनाया वो बटन के जगा नॉब बना दिया जैसा आपके घर के गैस सिलिंडर नॉब और तीसरा एक रिंग बना दिया जैसा आपका डिवी का मैंनोर डिलेजबर उसी तरह छोटा रिंग दिचने को डिवी का मैंनोर डिलेजबर देखे तो उसी तरह छोटा रून तो इसको रिषएट कैसे Philadelphia को अगर failure हुआ इसको ayo कैसे करेंगक सबसे तारदी कोग आप दोग देंगा इसको isolate करेंगा उसके बाद कौम सा इबार जिसमें दो सब्सक्ड विड्र करने के बाद दोने को एक एक करके को में हम सेबू वाण 109 तो चोड़े पिरं बटन कुछ किये थोड़े पर पाला उसकी थोड़े दूसरा उसके छोड़े कम से कम दो बर करने के पाद आइसलेटी को खोल देंगे देखेंगे अपना जो प्रेक इंडिकेटर रेड था ये ग्रेंगे और एर स्क्रिम में हवाद फूरा आजाएगा दूसरा फीबा जिसमें नॉप बता है उसको भी वही करेंगे आइसलेटी को आइसलेट करेंगे और फीबा का नॉप अनॉप दो बार दो बार ऑफ किया ऑफ किया ऑफ किया ऑफ किया ऑफ किया कि किसी को भी तीनों फीबार तीनों में किसी को भी दो ही बढ़ता है कम से कम दो कि- ऐससे कि- दोब़ के लेगए सीक्र आइसलेटी तौटे सबस्क्राकर दोब करें न वेक रूमर ए सब्सक्राइ। क्ती ख करेंगे ने उस हम हां कि करा contact कैसे द्थनिक्माण वार आइसलेट आए अदिग डोफंद रहते हैं trib Cheryl is the जिए कमसे कम दो बर, प्रिवा एक्टी बही के बाल, आइसलेट करेंगे, आइसलेट करने से सादा ब्रेक तो छोड़ दिया, लेकिन इस ये इल स्प्रिंग में तो हवा नहीं आ यह तो आपका डेडिर आ गिया, जिस समय आप आइसलेट किये, यहां से प्रेशन आना बन आप बाइक चलते हैं यह चलते हैं आप बाइक के चक़ा में हवा नहीं रहेगा पंचर हो गया तो पंचर बनाएगा तो उसी तरह गड़ी चलते हैं यह जो है कि यह पिलूब ये से इसी मताजने हैं में बुरा ह्ना इसित जर्वाक अगर इसी तरह चला हो अगर चाला अगर ने की कहरा होगा मैं सफ्रेंश जाटका लगते हैं लाइन पड़ा शखोलोसा में में सब आपका डिस्टिनेशन तक ले जाना है, रिसेट करने के बाद, और अगर रिसेट नहीं हुआ तो किस तरह से ले जाना है, भो भी बता रहा है, आपका बाइक का जैसे पता है, आगे चक्का का हावा खतम हुआ, पंचर हुआ, आप उसी तरह, जिस तरह फूल स्प्रिट में अ और भी खड़ा होगा, जहां गड़ा पड़ेगा वहां गड़ा में आप जाईएगा, रोड पर भी तो जटका पड़ता है, उसी तरह यहां रेज्वे लाइन पर भी जटका पड़ेगा, अलगर लाइंट यहीं गंजोर बीला कूल भी सकता है, तो किवा को रिसेट करेगा मान दिखे, जैसा आप बोले, इसी तरह चलाना है, फिबा का रिसेट नहीं हो पाया, तब इसको इसी तरह से चलाना है, डेस्टिनेशन तक पहुंचाना है, बीच रास्ता में आपको उतारा नहीं जाएगा, तो उस समय आपको करना है यह अपने सुपरवाईजर को बताना कि फिबा किसी तरह से नहीं हो पाना है, तो आपको यह अइसलेटिक कॉक आइसलेट रखना है, यहाँ अइसलेटिक कॉक आइसलेट रखना है, और यहाँ देखे तोड़को आइसलेटिक कॉक लाए होगा, यह दोनों को भी आइसलेट करना है, तोटल यह चार आइसलेटिक एक पाग आइसोलेट करने के बाग किलो मीटर दिस्रिक्शन 60 kmph पर आपका सुपर्लाइजर गारी छोड़ सकता है दिखिव में निंग सब्सक्राइबस फोर अधों फिट onda रहा जोड़े के दो फूली इसके बुदिन इसका कव ही जोड़ें कि दूसर रिखियो है है कि बारी रिसेट हो जाएगा अ awesome एलीकेश कटम हो जायागा यह जो रिसेट अगया रिसेट हो पुद्ध हो गया है हवा णिकलना बंद हो जो ब्रेक ढर्रीन हो गयाap जब अद्रցन हो जायागा इंधर से अपने आज पाव केल था कर दोbaren 32mm के यह त्रेखना है कि यहां से अधै homogeneous है कि यहां सेह अधिए तो आपको नहीं कर सकता है आकको बताया जाड़ा घीवा अगर यहां से फिराघ्ड कुछ है जाड़ी टो इसको दिरेच है जुआ ठरके अगर यहां से लिकेज हुआ, इन रूट में, तो आपको वही करना है, सारा इस रूट और डेस्टिनेशन तक 60 के इसके स्प्रिग में, यह आप इन रूट में, यह रेस्प्रिग ना चेंज कर सकते हैं, ना इसको रेक्टिफाई कर सकते हैं, यह चेंज ही करना पड़ेगा, यहां के लिए तो seven active होगा है, यहां के लिकेज से पीबा active होगा, बहुँछ साता काना है जिसके कानगर feedback is active होसकता, लिकेज के कार्ण तो होगा है लिकेज अगर एट केजी से ज्यादा होगा हम जो भी कार रहे हैं आपको करना है तो सब करना है अब इदर से दे रहे हैं आपका फिटाइप में हर समय प्रेशर आड़ा है किसी को भी तो रेस्ट चाहिए तो किसी को भी चाहिए थोड़ा देयर कर भी मिले लेकिन मिले यहां से हवा हर संवें निकल रहा है कि यहां से हवा अगर कीटल रहे है इसनमत्रम आझाल हर समय आघर हमें आए इसनमत्रम और को रहे मिलें कला होगए सब्सक्राइब करते हैं तो यहां पर नहीं कर पाएगा और इंगी तो चालू हर समय रहेगा कंप्रेशर जिससे में आपका गाडी में पुरा प्रेशर हो जाता है आप देखेगा अप्रेशर बंद हो जाता है तो इत्ती लोग बंद करके का अप्रेश्टिक्शन नहीं बढ़ेगा बंद करदें तो इस्टी डेस्टिक्शन नहीं बढ़ेगा यहां कि इधर के मुदा दे हावा कमए नहीं हावा जीदा आपका बाइक में किछे चुना हावा आगे हावा कम हा जिस समय चलाई है जटका तो आगे उना आपन जादा पड़ेगा उसी तरह इस पन जटका कम पड़ेगा लेकिन इस पर तो जादा पड़ेगा इसे लिए इस पीड रिश्क्रिक्सन करने लिए जादा आपको वाद आइस्टरेट उसके बाद चलाएंगे जाएंगे है जटका समझे करेंगे